नमस्कार दोस्तों, Group Captain Shaliza Dhami पहली महिला बनी है जो एक Indian air force combat unit को कमांड करेंगे। वैसे आपको पता है दोस्तों, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के जो टॉप पोस्टिंग्स है वो मेल डोमिनेटेड है। बट रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक जजमेंट आया था जिसमें उन्होंने 108 वीमेन ऑफिसर्स का प्रमोशन अप्रूव किया था to the rank of colonel. Colonel is an equivalent rank to group captain in Indian Air Force and captain in Indian Navy, ये बात आपको मालूम होगा। तो Group Captain Shaliza Dhami केवल वीमेन ऑफिसर्स के लिए नहीं, पूरे वीमेन फटर्निटी के लिए एक इंस्पिरेशन है। वैसे इनका कमीशन हुआ था as a helicopter pilot in Indian Air Force 2003 में। Group Captain Dhami एक क्वालिफाइड फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर है on Cheetah and Chetak helicopters. इनका ऑलरेडी 2800 आवर्स से ज़्यादा फ्लाइंग एक्सपीरियंस है। क्वालिफाइड फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर या फिर QFI का मतलब क्या होता है दोस्तों? बेसिकली they are instructors, ये नए पायलट्स को ट्रेनिंग देंगे। तो Group Captain Shaliza Dhami surface to air missile squadron in Punjab का कमांड टेक ओवर करेंगे मार्च 27। वैसे देखा जाएगा तो Group Captain Shaliza Dhami पहली वुमन ऑफिसर है जिन्हें एक frontline combat unit का कमांड मिल रही है, वो भी वेस्टर्न सेक्टर में, पाकिस्तान बॉर्डर के पास में। पर देखिए ऑलरेडी 18 वीमेन ऑफिसर्स है इंडियन एयरफोर्स में जो फाइटर पायलट्स है और जो सुपरसोनिक जेट्स उठा रहे हैं। इस पोस्टिंग से पहले Group Captain Dhami western sector में ही as the flight commander of a helicopter unit serve कर चुकी है। इन्हें दो बार air officer commanding in chief का कमेंडेशन भी मिल चुकी है। जैसे मैंने आपको पहले बोला, ऑलरेडी इंडियन एयरफोर्स में 18 वीमेन फाइटर पायलट्स हैं जो मिग 21, मिग 29, सुखोइस, राफेल्स जैसे एयरक्राफ्ट उठा रहे हैं। इसके अलावा 145 से ज़्यादा वीमेन हेलीकॉप्टर पायलट्स भी है इंडियन एयरफोर्स में। इंडियन नेवी की बात किया जाए, ऑलरेडी इंडियन नेवी ने 30 वीमेन ऑफिसर्स को frontline वारशिप्स में डिप्लॉय किया है। इंडियन आर्मी की बात किया जाए, अभी भी इंडियन आर्मी के कुछ कॉम्बैट आर्म्स में वीमेन को ज्वाइन करने नहीं देता है, जैसे कि infantry, armoured corps, mechanised infantry etcetera. फिर भी देखा जाएगा तो आर्मी अभी वीमेन ऑफिसर्स को कमीशन किए जा रहे हैं आर्टिलरी ज्वाइन करवाने के लिए। आर्टिलरी का ऑलरेडी 280 यूनिट से इंडियन आर्मी में, which handles a variety of howitzers, guns, rocket systems etcetera. देखा जाएगा तो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में वीमेन ऑफिसर्स की एंट्री अर्ली 1990s में शुरू हुआ था, मतलब ऑलरेडी 30 साल से ज्यादा हो चुके हैं, पर अभी भी वीमेन ऑफिसर्स का जो नंबर है बहुत कम है in comparison with male officers. Indian armed forces में टोटल ऑफिसर कैडर जो है 65,000 से ऊपर है, उसमें केवल 3900 के आसपास वीमेन ऑफिसर्स है। इसके अलावा सेपरेटली 1670 वीमेन डॉक्टर्स है, 190 डेंटिस्ट है एंड 4750 नर्सेस है मिलिट्री मेडिकल। तो दोस्तों that's it. जैसे मैंने आपको पहले कहा, ग्रुप कैप्टन धामी का जो पोस्टिंग है ये सुप्रीम कोर्ट वर्डिक्ट के बाद आया है। सुप्रीम कोर्ट ने करीब एक महीने पहले अपना वर्डिक्ट के थ्रू ये बोला था कि वीमेन ऑफिसर्स को भी कमांड पोस्टिंग्स दे देना चाहिए अगर वो बाकी सारे क्राइटेरियाज फुलफिल कर रहे हैं। तो इसके बारे में मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया था, आप Harshit Dwivedi नाम के साथ सर्च कर सकते हो, command postings for women officers in the army. Command postings का मतलब क्या होता है, ये प्रोसेस क्या है, ये डिटेल्ड तरीके से समझा रखा है। तो congratulations to group captain Shaliza Dhami. Thank you for watching, bye bye, have a nice.